पिछले पंद्रह दिनों से इकतालीस लोग फंसे हुए हैं इस टनल के अंदर और उनके अपने जो यहाँ पर मौजूद हैं, हर दिन बस इसी उम्मीद के सहारे सुबह जगते हैं कि उनका बेटा, किसी का भाई, वो यहाँ से बाहर निकलेंगे। उन्हीं में से एक हैं चौधरी भी, जो कि उत्तर प्रदेश के लखीमपुर से के रहने वाले हैं, जिनका बेटा यहाँ पिछले पंद्रह दिनों से है। चौधरी, जिनका एक बेटे की पहले ही मृत्यु हो चुकी है और दूसरा बेटा इस टनल में फंसा हुआ है। ऐसे में इस पिता का सोचिए, लेकिन फिर भी उम्मीद नहीं हारी है और बाकायदा अपने बेटे को जाकर के ये भी ढांढस बता बंधा रहे हैं और बेटे की तरफ से भी उसी तरह से जवाब दिया जा रहा है। चौधरी हमारे साथ में है, अभी आप टनल के अंदर से ही आ रहे हो, क्या रहा?
जी।
बेटे से बात हुई, क्या नाम है बेटे का, क्या बोल रहा है?
बात हुई, बंजीत नाम है उसका। बोल रहा है हम यहाँ ठीक है। हमने कहा आपका स्वास्थ्य कैसा है, तो कहा अच्छा है हमारा, और घर पर बता देना अच्छा है और वो परेशान ना हो, और आप पिताजी घबरा घबराते तो नहीं?
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
हम कहना हम क्यों घबराएंगे, आप ना घबराओ, आप तो आपको तो मैंने जन्म दिया, देने में नहीं घबराए तो अब क्या घबराएंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो बोलता था कि हाँ ये खबर वहाँ घर तो पहुँचा देना। हम कहते ठीक है, हम बता देंगे, ठीक है।
हम्म। मतलब वो भी आप लोगों को भरोसा दे रहा है कि मैं वापस आऊंगा, पूरा वो कह रहा है लगातार।
हाँ जी।
और अंदर जो किसी तरह की परेशानी तो नहीं अभी आपकी जो बात हुई है उसमें, और आप भी जो है जब जाते हैं तो आप भी मनोबल उसका बढ़ा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बढ़ा रहे हैं। हमने कहा कि खाना पीना पौष्टिक आहार पहुँच रहा बेटे कि नहीं, तो कहने लगा हाँ सब हमें मिल रहा है।
हम्म।
हम कहने कि घबराइए, घबराना मत बेटे, बस एक ही लगन हमारे लगी है कि तुम घबराना मत, बस देरी जो हो रही तो घबराने के बीच में ख़त्म कर दो,
हम्म। हम्म। मतलब घबराना नहीं है किसी भी।
घबराना नहीं है, उनको भी हिम्मत देते रहना जो कि आपके साथ हैं।
और अंदर जो बाकी लोग हैं वो लोग भी हाँ।
यही तो हम कह, कहेंगे यहाँ से।
और आप भी अंदर से जो माहौल जो जब बाहर से जाते हैं तो हल्का फुल्का करते हैं जिससे कि वो किसी प्रेशर में और दबाव में ना रहे।
हम पहले दुआ कर लेते हैं कि हाँ हम जो जाएं तो हमें कान खबर खुश होना चाहिए, मिले।
हम्म। हम्म। तो देखिए ये चौधरी हैं, लेकिन इनके सामने भी एक चुनौती भी है। इनसे आप यहाँ पर पहुंचे हो, सुनने में आया कि सब कुछ गिरवी रख करके पहुंचे हो, क्या है?
हाँ वो पैसे नहीं थे, अब यहाँ का संदेश पहुँचा, हम लोग कुछ उचित हो गए, जब पैसे नहीं तो कोई ना कोई मार्ग निकालना पड़ा। तो वो कहने लगी हम हमारे पास जो नथ उथ है और ये पहले हैं जो झुमकी हैं, ये माँ वो गिरवी धर कर हमको पैसे दिए और हम दो लड़कों को लिए चल दिए, अपने छोटे भाई को, एक जो यहाँ काम कर चुका था उसका, जो वहाँ से चलेंगे दो हज़ार रुपये लगता खान पीन किराया भाड़ा सहित, तो चार उधर से लगा, चार इधर से दे देते, थोड़े खर्चा हुए, जो कुछ बचा दो चार सौ तो हमारे पास ही।
हम्म। मंजीत की माँ, हाँ। हम्म। बस दो चार सौ बचा है।
जी
अब उम्मीद कर रहे हैं कि पंद्रह दिन तो हो गए हैं, लेकिन जैसे कि अभी आशंका बनी हुई एक दो दिन और लग सकते हैं।
हाँ, ये तो हम पहले ये तो हम पहले कर देते हैं, जो कि भले ही शाम को निकल जाए निकल, हम दो रोज़ को बता देते हैं, एक दो दिन में निकलोगे।
अच्छा, आप, आप ये भी बताते हैं कि अभी एक दो दिन का वक्त लगेगा, भले ही वो शाम को निकलने हो।
हाँ। भले।
तो देखिए, ये एक पिता का एक हौसला है और उसको सलाम भी करना पड़ेगा इनको भी और इनके बेटे को भी। अपने बेटे को भले ही इनको अगर ये भी पता चलता है कि शाम को निकलने वाले, लेकिन अंदर जाके बोल के आते हैं कि आपको एक से दो दिन लगेगा, जिससे कि वो मेंटली प्रिपेयर्ड रहें। और जब जाते हैं तो ये भी बताते हैं कि आपको घबराना नहीं है, और ऊपर से उधर से भी यही जवाब मिलता है कि नहीं नहीं आप लोग जो है घबराए नहीं, हम मैं वापस आऊंगा। तो कुछ इस तरीके से एक दूसरे का हौसला बढ़ाया जा रहा है और पिछले पंद्रह दिनों से यहाँ पर हैं, लेकिन ये निश्चित तौर पर एक बड़ा संदेश भी दे रहे हैं अपने बेटे को भी और तमाम उन लोगों को जो अंदर फंसे हुए हैं। तो ऐसे तमाम लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और उम्मीद यही कर रहे हैं कि उनके अपने जल्द निकले इस टनल से बाहर।